हेलो दोस्तों, how are you? आप सभी लोग कैसे हैं? मैं आशीष सिंह आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने SSC Adda247 के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पर। आप सभी को पता है मैं एक कॉन्सेप्ट, एक थ्योरम और एक क्वेश्चन करा रहा हूं और इसके थ्रू आप अपने नोटबुक पर लिखते रहिए। सभी के सभी मैं डेली बोलता हूं आपको आ, कि आप इसे एक नोटबुक पर लिख लीजिए। इसी उसमें सीरीज में हमारे पास ये आई थिंक ये चौथी या पांचवी हमारे पास है आ, सेशन। जल्दी से आपको मैं बताऊंगा, नंबर सिस्टम के अंदर एक टॉपिक होता है नंबर ऑफ जीरोज और मतलब शून्य की संख्याएं। तो शून्य की संख्याएं डिपेंड किस पे करती है? पांच पे डिपेंड करती है। वही हमारे पास कॉन्सेप्ट है। मान लीजिए फैक्टोरियल वाला क्वेश्चन आता है, नहीं भी फैक्टोरियल वाला क्वेश्चन आता है, तो हमें डिपेंड हमें किस पे करना है? पांच पे ही करना है। दो तो बार बार ही आता है, दो तो दो भी आता है, चार में आता है, छह में, आठ में, दस में, बारह में, चौदह में, सोलह में, पर पांच कभी कभी आता है, क्योंकि दो और पांच से ही क्या बनता है? दस बनता है। तो हमारे पास दो को ना देख के हम किसको देखते हैं? पांच को देखते हैं। नॉर्मल अगर हमारे पास कोई क्वेश्चन होता है, नॉर्मल अगर हमारे पास कोई क्वेश्चन होता है कि पांच की पावर छः इंटू पंद्रह की पावर दो इंटू सत्ताईस की पावर एक, इसमें नंबर ऑफ जीरोस देखनी है, तो हमें कुछ नहीं करना। अगर हमें शून्य की संख्याएं देखनी है, पहली बात तो उसमें दो ही नहीं है। हाँ, अगर हम दो वाला ऐड कर देते हैं, मान लीजिए हम लिख देते हैं यहाँ पर, सपोज लिख देते हैं यहाँ पर एक हजार चौबीस। अब हमें देखने की जरूरत है सिर्फ और सिर्फ पांच, सिर्फ पांच देखने की जरूरत है। यहाँ पर पांच कितने हैं? छह हैं। पंद्रह का मतलब कितना होता है? पांच इंटू तीन, तो पांच की पावर भी यहाँ पर कितनी होगी? दो होगी। तो यहाँ पर पांच की पावर छह है या पांच की पावर दो है, तो ओवरऑल नंबर ऑफ जीरोस कितने होते हैं? आठ होते हैं। पांच की पावर देख लेनी है, उनको जोड़ लेना है। ये तो बहुत सिंपल होता है, इसमें तो कोई दिक्कत नहीं। बट हाँ, जहां पर हमारे पास फैक्टोरियल आ जाएगा, फैक्टोरियल मतलब हमारे पास जैसे छह फैक्टोरियल, पांच फैक्टोरियल, जैसे कि मैंने यहाँ लिख दिया पांच फैक्टोरियल, तो पांच फैक्टोरियल कितना होता है? पांच इंटू चार इंटू तीन इंटू दो इंटू एक। अगर मैंने आपको बोल दिया कि मुझे बताना है कि छत्तीस फैक्टोरियल के अंदर नंबर ऑफ जीरोस कितने होंगे, तो कैसे निकालेंगे? तो क्या करना है, देखिए the number of zeros in n factorial कैसे निकालना है। एन फैक्टोरियल में नंबर ऑफ जीरोस निकालने के लिए हमें क्या करना है, उस एन को जो भी संख्या दी गई होगी, जो भी संख्या एन दी गया होगा, उसे हमें किससे डिवाइड करना है? पांच तक। पांच से तब तक डिवाइड करना है जब तक नंबर हमारे पास पांच से कम नहीं आ जाता, और जितने भी क्वोशेंट है उनको ऐड कर लेना, नंबर ऑफ जीरोस के बारे में पता लग जाएगा। अब पढ़ने में तो भैया समझ नहीं आया ज्यादा, पर हाँ करके देखेंगे तो समझ में आ जाएगा। देखिए मान लीजिए मेरे पास ये संख्या है कितनी, पैंतीस और छत्तीस, छत्तीस फैक्टोरियल। हमें क्या निकालना है? नंबर ऑफ जीरोस निकालनी है, शून्य की संख्याएं निकालनी है। तो क्या करना है, छत्तीस को पांच से भाग करना है। छत्तीस को पांच से भाग किया, पूरा नहीं होगा, सात तक ही जाएगा, ठीक है। फिर जो सात आया, सात को भी पांच से भाग करना है, पूरा नहीं जाएगा, बस एक ही बार जाएगा। तो जो हमारे पास ये आया है, ये इन दोनों को ऐड कर लेना है, इन दोनों को ऐड कर लेना है, और आठ ही हमारे पास क्या आएगा, नंबर ऑफ जीरोस आ जाएंगे, शून्य की संख्या आ जाएंगी किसके अंदर, छत्तीस फैक्टोरियल के अंदर।
तो कुछ ज्यादा नहीं करना, इसे डिवाइड कर लेना है और नंबर ऑफ जीरोस हमें पता लग जाएंगी, ठीक है। 36 को 5 से भाग किया 7 तक ही जाएगा, फिर 7 को 5 से भाग किया 1 तक ही जाएगा, दोनों को ऐड किया, ठीक है। ऐसा ही एक बहुत अच्छा क्वेश्चन जो कि आपके एग्जाम में आया हुआ क्वेश्चन है कि हमारे पास 100 फैक्टोरियल के अंदर, 100 फैक्टोरियल के अंदर नंबर ऑफ जीरोस कितने हैं। तो कुछ नहीं करना, 100 को किससे डिवाइड कर लेना है, 5 से डिवाइड कर लेना है, कितना आ जाएगा, 20 आ जाएगा। और फिर 20 जो आया है 20 को भी 5 से भाग कर लेना है, कितना आ जाएगा, 4 आ जाएगा। बस इससे आगे कट नहीं सकता क्योंकि कम हो गया है 5 से। तो ओवरऑल हमारे पास कितना आ गया, 20 और 4 24। तो नंबर ऑफ जीरोस कितने आ जाएंगे दोस्तों, 24 आ जाएंगे। बस यही था हमारे पास आज का कॉन्सेप्ट। I hope आपको समझ में आया होगा कि नंबर ऑफ जीरोस फैक्टोरियल वाले क्वेश्चन का कैसे निकालते हैं। तब तक।